लेकिन सबसे पहले Nagaland का मैं रुख कर लेती हूं। तो ऋषिकेश, आज चौथा दिन है इस यात्रा का और सीधे तौर पर देखा जा रहा है इस यात्रा को, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट में कांग्रेस को कहीं ना कहीं अपनी राजनीतिक जमीन भी तो मजबूत करनी है ना। पच्चीस में से इक्कीस सीटें, उसी पर नजर है और सिर्फ असम उनके हाथ में है। अब ऐसे में इस यात्रा के जरिए कितनी मजबूती यहां पर आपको कांग्रेस की जमीन पर दिख रही है, लोगों में कितना उत्साह दिख रहा है, कितना प्रभाव दिख रहा है इस यात्रा का?
देखिए, नॉर्थ ईस्ट के इलाके में मणिपुर, Nagaland, अरुणाचल में अब देर शाम में पहुंच जाएगी यात्रा। तो लग नहीं रहा है कि यहाँ चूँकि जनजातीय इलाका है, आबादी घना नहीं है, लिहाजा बस से यात्रा है और बस और पैदल की यात्रा में थोड़ा भीड़ में अंतर जरूर दिख रहा है। जगह जगह पर जहाँ स्थानीय बुनावट ज़्यादा है वहाँ लोग निकल रहे हैं, Rahul Gandhi को बार बार उतरना पड़ता है, वहाँ के लोकल इशू पर वो बात कर रहे हैं। इसीलिए जहाँ कहीं भी उन्हें मौका मिलता है वो जब चाय भी पीते हैं तो बिल्कुल वहाँ के लोकल जो दुकानें हैं वहाँ पे चले जाते हैं। जब वो बात करते हैं तो वहाँ के स्थानीय लोगों से, वो कोई प्लान्ड तरीके से नहीं होता है कि उन्हें बस में बिठाया जाता है और वो उनसे बात करते हैं। लेकिन पच्चीस लोकसभा की सीटें हैं, उनकी जो सबसे बड़ी अग्नि परीक्षा है वो आसाम से शुरू होगी, क्योंकि आसाम में बीते दो बार से लगातार भारतीय जनता पार्टी सरकार बन रही है, चौदह विधानसभा लोकसभा की सीटें हैं। वहाँ देखना है कि Rahul Gandhi की यात्रा कितना ध्रुवीकरण को रोक पाती है, ये सबसे बड़ा सवाल है। लेकिन एक बात तय है कि Bharat Jodo Nyay Yatra ये सिर्फ कांग्रेस की यात्रा नहीं है, बल्कि ये इंडिया गठबंधन की भी यात्रा बनाने की कोशिश Rahul Gandhi कर रहे हैं। इसीलिए जब उनसे प्रेस कॉन्फ्रेंस थी Nagaland में और वहाँ जब सवाल पूछा गया इंडिया गठबंधन को लेकर, तो उन्होंने स्पष्ट कर दिया कि दो हज़ार चौबीस का चुनाव कांग्रेस नहीं बल्कि इंडिया गठबंधन लड़ रहा है। कुछ राज्यों में उनके सहयोगियों के साथ मुश्किलें ज़रूर है, लेकिन उन मुश्किलों को सही दिशा में पटरी पर लाया जा रहा है और उम्मीद है कि वो ठीक कर लेंगे। उनका इशारा बंगाल की तरफ था। जब उनसे पूछा गया कि क्या भीड़ का रिस्पांस भारत जोड़ो यात्रा पार्ट वन था उसके मुकाबले यहाँ कम मिल रहा है, तो उन्होंने कहा कि जैसे जैसे हम आप जो आबादी वाले बुनावट हैं वहाँ जैसे जैसे बढ़ेंगे उनका जो तासीर है वो बदलेगा। लेकिन बंगाल को लेकर तृणमूल कांग्रेस ने जब वो Nagaland में थे तब भी उन्होंने सवाल उठाया कि जब एक तरफ भारत जोड़ो न्याय यात्रा कर रहे हैं लेकिन उनकी यात्रा बंगाल में क्यों आ रही है। बावजूद इसके Rahul Gandhi ने अपने नेताओं को कह दिया है कि अपने सहयोगियों को लेकर किसी तरह की कोई बयानबाजी नहीं करे। इसलिए देखिए कि अधीर रंजन चौधरी को छोड़कर वो भी उनका रुख थोड़ा पहले से तलखी में कमी आई है और कोशिश की जा रही है कि वहाँ तृणमूल कांग्रेस के अड़ियल रुख के बावजूद Rahul Gandhi खुद डटे हुए हैं, ममता बनर्जी के संपर्क में हैं। यही बात कमोबेश अखिलेश यादव पर लागू हो रही थी। अरविंद केजरीवाल को कहा जा रहा था कि कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच में गठबंधन नहीं होगा, वो लगभग लगभग अपने आखिरी पड़ाव पर है। तो जो कुल मिलाकर नीतीश कुमार के संयोजक को लेकर सवाल पूछा गया कि बिहार से गुजरे क्या नीतीश कुमार एन डी ए में चले जाएंगे, इस वजह से उन्हें संयोजक नहीं बनाया गया। उन्होंने स्पष्ट तौर पर कहा कि बैठक की जो बातें होती है उसे तोड़ मरोड़ कर पेश किया जा रहा है। ममता बनर्जी से उनकी बातचीत, नीतीश कुमार किस प्रसंग में वहां संयोजक बनाने की चर्चा हुई, ये बातें आधी अधूरी तरीके से सिर्फ और सिर्फ प्लांट किया जा रहा है। एक बार फिर वो ठीकरा फोड़ रहे थे आ, हम हम लोग जैसे मीडिया पर और मीडिया हाउसेस पर, पॉलिटिकल पार्टियों पर कि जानबूझकर उनकी सूचनाओं को गलत तरीके से तोड़ मरोड़ कर पेश किया जा रहा है।
हम्म
देश की पाँच सौ तैंतालीस लोकसभा सीटों पर इंडिया गठबंधन चुनाव लड़ रहा है, कांग्रेस मिलकर चुनाव लड़ रही है और उन्हें लगता है कि इंडिया गठबंधन इस बार अच्छा प्रदर्शन करेगा।
ठीक है,
उनका दावा जीत का है, लेकिन बावजूद इसके इंडिया गठबंधन जो पटरी पर नहीं दिख रही है वो पटरी पर दिखती दिख रही है, ऐसा Rahul Gandhi का दावा है। क्योंकि कांग्रेस में सबसे बड़े अभी कोऑर्डिनेटर की भूमिका में वही हैं। गठबंधन कमेटी जो भी बैठक करे आखिरी निर्णय Rahul Gandhi को लेना है।
ठीक है, तो दावा यहां पर किया गया है एक बार फिर एकजुटता का और एक बार फिर जीत का। लेकिन